हेलो स्टूडेंट्स कैसे हैं आप सब दा एविजर्ड अकैडमी की तरफ से मैं मुहम्मद आफ्तावलम और हमेशा की तरह आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ एक शांदार जानदार और आपके काम की वीडियो प्यारे बच्चो अगर आप NS Open Board के दसवी तथा बारवी क्लास के स्टूडेंट्स हैं और एक्जाम देने वाले हैं अप्रैल संदोहजार 21 के अंदर या फिर अक्तूबर संदोहजार 21 के अंदर और अगर अभी तक आप लोग ने अपनी स्टडी स्टार्ट नहीं की हैं ये सम स्टूडेंट्स जितने भी स्टूडेंट्स हैं जिन्हें अप्रैल संदोहजार 21 या फिर अक्तूबर संदोहजार 21 के अंदर एक्जाम देना है उन तमाम बच्चों को कम पढ़कर अच्छे मार्क्स कैसे मिलेंगे जिहां इंपर्टेंट यह है कि आप लोगों को क्या पढ कर आ जाते हैं तो ऐसे में आप लोगों को यह जानना बहुत जरूरी है कि आप लोगों को नैस उपन बोर्ड की तयारी करने के लिए क्या पढ़ना चाहिए और साथ ही साथ अगर आप लोगों को यह बात समझ में आ जाए कि वह क्या पढ़ना चाहिए तो फिर वह स्टैड कोई भी बात, important बात मिस कर जाएं तो चलिए, अब बिना किसी दरी के वीडियो को start कर लेते हैं और देखते हैं क्या है खास इस वीडियो के अंदर आप लोगों के लिए तो प्यारे बच्चों, सबसे पहले आप लोगों को ये जानना बहुत जरूरी है कि April 2021 तथा अक्तूवर 2021 का स्लेवस क्या होने वाला है पैरे बच्चों, जैसा कि आप सभी बच्चे जानते हैं कि जनवरी फरवरी में जो एक्जाम अभी कंड़क्ट करवाए गए थे, उसके अंदर जो स्लेवस बच्चों का लिया गया था, वो बहुत स्टूडेंट जो April 2021 तथा अक्तूवर 2021 में एक्जाम देंगे उनका भी पेपर जो है, वो सेम फार्मिट पर आएगा, और इसलिए मैंने आप लोगों के लिए जनवरी फरवरी सनदोजार 21 में होने वाले एक्जाम के सबी सब्जेक्टों के जो कोशन पेपर थे जो इस बार हुए थे, वो लेटेस्ट वाले में अपने चैनल पर अप्लोड कर दिये हैं और आप उनको देखकर ये समझ जाईए कि आप लोगों के भी एक्जाम इसी तरीके से होंगे और आप लोगों को इसी लेवल के कोशनों की तयारी करनी होगी और प्यारे बच्चों, अब बहुत सवाल उठता है कि वह आप लोगों को अपने एक्जाम की तयारी करने के लिए किस तरह के नोर्स या किस तरह के important कोशन पढ़ने चाहिए लेकिन इसको बताने से पहले मैं आप लोगों को बता दूँ कि आप लोगों को नियू स्लेबस पढ़ना है ना कि पिछले साल का या फिर सन 2018-17 ये वाले स्लेबस आपको नहीं पढ़ने हैं सन 2021 के अंदर NIS Open Board ने अपना स्लेबस अपडेट किया है चैप्टर से डिलीट नहीं किये हैं पहले मैं आपको कंफर्म कर दूँ जो आप लोगों के चैप्टर हैं उसके अंदर से content वो डिलीट हुए हैं और ऐसे में बच्चों के अंदर ये बहुत ज़्यादा गलत फैमी आ जाए है कि हमें क्या पढ़ना चाहिए क्या नहीं पढ़ना चाहिए बहुत सारे स्टूडेंट जो है वो ऐसी चीजें ऐसे topics पढ़ लेंगे जो उनके स्लेबस में है नहीं जो उससे related को कोशन नहीं आना तो आपकी महनत जो है वो बेकार हो जाएगी तो ऐसे में ये जानना आफी, sociology, environmental science, yoga, business study, data entry, economics, English, Hindi, home science, mass communication, painting, political science and psychology और इसके अलावा अभी जो important questioner की जो PDF है वो तयार की जारी है यहाँ पर update कर दिया जाएगा इसी तरीके से हम बात करें 10th class के बच्चों की तो यहाँ पर देखेंगे 10th class के बच्चों को लिए social science, business study, Hindi, Hindi के letters, grammar, home science, science और science के previous year के question paper भी हमने आप अप्लोड किये हैं साथी साथ painting, भारते संस्कृति, data entry और English तो यह तमाम जितने भी आप लोगों के subject हैं चाहे हो दसवी के हो चाड़ार भी के हो वो new syllabus के according हमने आपर most important questions आप लोगों के लिए तियार किया है वैसे हमने फिलाल में ही इसे upload भी कर दिया है लेकिन कई सारे बच्चे ऐसे थे जो यह कह रहे थे कि सर वीडियो में से question answer देखकर उतानने में बहुत साथा दिक्कत हो रही है तो आप जो है उसका PDF प्रोवाइट करवा दीजिए तो मैंने आप लोगों के लिए ये वीडियो बनाई है लोगों को like करना है और share कर देना है आपको हमारे whatsapp number 7678696142 पर और उसके बाद आपको बताना है अपना subject, अपना medium, अपना class और तीन चीज़े आप हमें बताएंगे class subject और medium तो हम आप लोगों को उसी subject का, उसी medium का, उसी class का PDF important questions send कर देंगे और आप उनको पढ़कर अपने subject आपको 10 rupees पे करना है अगर आप इस video को share करते हैं और उसके बाद अगर आप हमसे PDF लेते हैं तो, otherwise अगर आप इस video को share नहीं करते हैं और like नहीं करते हैं तो फिर आप लोगों को 50 per subject देना होगा, तो आप simply एक छोड़ा सा share बटन पर click करना है, like करना है और आप लोगों को तवाम subject जो है, new syllabus के coding मिल जाएंगे और मैं आप लोगों को guarantee देता हूँ, कि जो भी हम आप लोगों को important question देंगे, अगर आप इसकी अच्छे से तयारी कर लेते हैं, अच्छे से preparation हो जाती है आप लोगों की, और जो मैं आप लोगों को important question देंगा, उसके answer अगर आप paper में लिख कर आते हैं, तो 100% definitely आप जो है, अच्छे नमरों से pass हो जाएंगे, न केवल pass होंगे, बलकि आप लोगों की percentage भी बहुत अच्छी आ जाएगी, तो उमीद करता हो, आप सभी बच्चे जो है, अपने exam की तयारी जल्दी से जल्दी शुरू कर देंगे, क्योंकि कई सार अच्छी नहीं करोगे, exam में कुछ लिखोगे नहीं, तो definitely आप लोगों का paper अच्छा नहीं जाएगा, तो आप exam की तयारी आज से अभी से ही शुरू कर दीजिए, ताकि अगर आप थोड़ा थोड़ा भी पढ़ेंगे, तो आप अच्छे नमरों से pass हो जाएंगे, उमीद क पाएंगे.